जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube platform defence champion में। और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सभी कैंडिडेट्स के लिए चाहे मेल कैंडिडेट्स हो या फिर फीमेल कैंडिडेट्स हो, सभी के लिए इंपॉर्टेंट अपडेट है। भारतीय वायुसेना यानी इंडियन एयरफोर्स की ओर से अग्निवीर वायु भर्ती है 01/2023 इंटेक है, उसके ऑनलाइन जो रजिस्ट्रेशन है, ऑनलाइन फॉर्म है, आवेदन फॉर्म है, तो वो स्टार्ट हो चुके हैं। और आप कैंडिडेट्स हैं वो आराम से फॉर्म फिलअप करें और कोई भी गलती है आपको नहीं करनी है। और आपको प्रॉपर तरीके से यानी आपका रजिस्ट्रेशन से लेकर प्रिंट तक, यानी जब आपका पेमेंट करना है उसके बाद में प्रिंट को डाउनलोड करना है, वहां तक का प्रोसेस आपको इस वीडियो में मिलेगा। आपका वीडियो थोड़ा बड़ा हो सकता है लेकिन जानकारी है वो आपको बारीकी से अच्छे तरीके से समझाई गई है ताकि आप किसी भी प्रकार का मिस्टेक ना करें। हर एक पॉइंट को कवर किया गया है इस वीडियो के अंदर। हम हर बार आपके लिए जो भी सेशन होता है उसके लिए जो फॉर्म फिलअप का वीडियो होता है वो आपको हम प्रोवाइड करवाते हैं। एक ऑप्शन के तौर पर हम बात करें किसी तरीके से तो इस बार काफ़ी अलग अलग तरीके के जो पॉइंट है उनको सोच समझ कर ही फिलअप करना है। ऐसा नहीं कि आप जो उसमें फॉर्मेलिटी के तौर पर भर रहे हैं, ये आपके लिए आपका डिसाइड करेगा फ्यूचर कि इसमें क्या क्या आपको डिसीजन सही लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। तो जो स्किल है या आपके पास कोई गेम का सर्टिफिकेट है, ऐसे बहुत सारे ऑप्शन है इस बार IT sector से हैं आप या नहीं है, तो ये चीज़ें वहाँ पर डिपेंड करती हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और जो भी डॉक्यूमेंट्स चाहिए वो मैं आपको पहले बता चुका हूँ, तो बार बार मैं आपको दोबारा से रिपीटेशन नहीं करूँगा। और आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा। किसी भी प्रकार का प्रॉब्लम होता है फॉर्म फिलअप के दौरान तो आप जो है मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो सबसे पहले वेबसाइट पे आना है और वेबसाइट का लिंक मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, या फिर आप हमारी जो वेबसाइट पर आकर विजिट कर सकते हैं। जैसे ही आप आएंगे तो यहाँ पर कैंडिडेट्स लॉगिन वाला जो ऑप्शन है इस पर आपको क्लिक कर देना है। आप कैंडिडेट्स पे लॉगिन करेंगे उसके बाद में नया इंटरफेस है वो आपके सामने ओपन हो जाएगा। चाहे मेल कैंडिडेट्स हो या फिर फीमेल कैंडिडेट्स की बात सेम है सभी के लिए। यहाँ पर भारतीय वायुसेना की ओर से जो आपको गाइडलाइन दिया गया है, इंस्ट्रक्शन दिया गया है कैंडिडेट्स को, तो जो भी कैंडिडेट्स आज तक फॉर्म फिलअप कर पाए हैं या नए सिरे से फॉर्म फिलअप कर रहे हैं, खासकर जो फीमेल कैंडिडेट्स होंगे यानी गर्ल्स हैं 12वीं पास, उनके लिए भारतीय वायुसेना की ओर से सबसे पहला मौका मिल रहा है जो कि 2022 के अंदर है, लेकिन 2023 के अंदर आपका एग्जामिनेशन होने वाला है। तो यानी बात करें तो 2023 की एंट्री में इनको जो है पहली बार 12वीं पास जो फीमेल कैंडिडेट्स होंगी उनको यहाँ पर भारतीय वायुसेना में जुड़ने का मौका मिल रहा है, देश सेवा का यहाँ पर मौका मिल रहा है। तो उनको भी बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ हैं और उनको भी काफ़ी टाइम से इंतजार था कि हमें भी मौका मिले, तो वो आज दिन आ ही गया है। और मेल कैंडिडेट्स के लिए पहले से ये ऑप्शन है। तो यहाँ पर आप ईमेल आईडी डालेंगे, लेकिन आपको ध्यान में रहे यहाँ पर आपको दोबारा से नया रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। यदि आप पहले से भी जो इस वेबसाइट पर सीडेक की जो अग्निपथ वाली वेबसाइट है इसके ऊपर रजिस्ट्रेशन किया हुआ है, लेकिन फिर भी आपको नए सिरे से करना पड़ेगा। फॉरगेट पासवर्ड से काम नहीं चलेगा, पहले जो प्रोसेस होता है उस तरीके से काम अभी नहीं चलेगा। तो गाइज आपको करना क्या है, न्यू रजिस्ट्रेशन पे आपको क्लिक कर देना है। न्यू रजिस्ट्रेशन पे जैसे आप क्लिक करते हैं तो नया इंटरफेस आपके सामने आ जाता है और यहाँ पर जो भी डिटेल्स होंगी यहाँ पर दे रखा है, कैंडिडेट्स नेम है, फादर नेम है, मदर नेम है, ईमेल आईडी है और नेशनलिटी है। सेलेक्ट जो आपका जेंडर है यहाँ पर मेल और फीमेल दोनों है, तो अपने हिसाब से जो भी फीमेल कैंडिडेट्स हैं वो फीमेल करेंगी, मेल है वो मेल कैंडिडेट्स करेंगे। उसके बाद में अपना मोबाइल नंबर जो कि एक परमानेंट मोबाइल नंबर होना चाहिए। उसके बाद में OTP आएगी जो कि आपकी ईमेल पर भी आएगी और मोबाइल पर, मोबाइल वाले में मोबाइल की इनपुट करनी है, ईमेल वाले में ईमेल की। उसके बाद में कैप्चे को फिलअप करना है, साइन अप करना है। ये बस नॉर्मल प्रोसेस है। उसके बाद में आपका साइन अप हो जाएगा, उसके बाद में आगे की प्रोसेस है वो स्टार्ट हो जाएगी। तो चलिए मैं जो डिटेल्स हैं वो सही से, क्योंकि आपके लिए इंपॉर्टेंट ये है कि आपके डॉक्यूमेंट्स में सभी में आपका name, father name, mother name, DOB, जो भी डिटेल्स हैं वो सेम होनी चाहिए। यदि नहीं है तो आप अपडेट करवा लीजिए, किसी में प्रॉब्लम है तो, और अभी आपके पास वक्त है तो आप फॉर्म फिलअप कर रहे हैं तो आप विशेष तरीके का ध्यान देंगे कि आप पीसी से या लैपटॉप से ही फिलअप करें। मैं दोबारा से यदि रिपीटेशन कर रहा हूं तो आपको फिर से मैं कहना चाहूँगा मोबाइल से फिर जुगाड़ लगाना पड़ेगा, तो वो प्रोसेस करने से अच्छा है कि आप साइबर कैफे से फिलअप करवा लें। लेकिन साइबर कैफे से भी आप फॉर्म फिलअप करवा रहे हैं तो अच्छे से समझ कर, सोच समझ कर एक ऑप्शन को अच्छे से परखें, उसके बाद में आगे का फॉर्म अप्लाई करें, क्योंकि काफ़ी जो कैंडिडेट्स हैं इसमें गलती का शिकार हो जाते हैं। बाद में वो कहते हैं कि सर हमने इस टाइप का फॉर्म हमारे यहाँ तो क्वालिफिकेशन नहीं थी और या फिर हमने गलत तरीके से ये चीज़ें इनपुट कर दी। तो ऐसा आपको नहीं करना है, चाहे आपका 5 मिनट की जगह 10 मिनट लग जाए, लेकिन आप सोच समझकर अच्छे तरीके से डिसीजन लेकर ही इस फॉर्म को फिलअप करें। तो गाइज़ आपको यहाँ पर डिटेल्स है वो फिलअप करनी है और अपना जो जेंडर है वो सही से सिलेक्ट करना है। मैंने मेल कैंडिडेट्स यहाँ पर डाल दिया है और अपनी डिटेल्स एक बार अच्छे से चेक कर ले मैं यहाँ पर। और ये जो ऑप्शन है ना मोबाइल से सिलेक्ट नहीं होगा, इससे अच्छा है कि वो जुगाड़ लगाने से कि आप इसमें डायरेक्ट करें। अब आप जनरेट OTP, generate जो OTP है इस पर आप क्लिक करेंगे, यानी OTP जो प्राप्त करेंगे तो इस पर जैसे ही क्लिक करते हैं तो आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं the OTP will send, जो आपकी ईमेल और मोबाइल नंबर पर OTP भेजी जा चुकी है। तो आप भेजना चाहते हैं या नहीं भेजना चाहते, ये कन्फर्मेशन है कि डिटेल सही है, तो आप इसमें ओके करेंगे। जैसे ही ओके करेंगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन और आएगा कि आपकी जो OTP है वो भेज दी गई है और आपको यहाँ पर इनपुट करनी है। अब यहाँ पर इनपुट करनी है तो ईमेल के अंदर आपको यहाँ पर क्या होता है कि 2 मिनट का आपको टाइमिंग मिलता है, यानी कंप्लीट आपको 120 सेकेंड यहाँ पर मिलती है। तो 120 सेकेंड के अंदर आपको ईमेल के अंदर ईमेल की OTP डालनी है और उसके अंदर आपको ध्यान में रखना है कि अच्छे तरीके से किसी भी प्रकार की गलती यहाँ पर ना हो जाए, यानी ईमेल के अंदर ईमेल की OTP और मोबाइल वाले में मोबाइल की OTP input करना है ताकि आपको किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम में भी ना हो। ठीक है, तो ये चीज़ें आपको विशेष तरीके से ध्यान में रखना है। और कोई प्रॉब्लम होती है तो यहाँ पर दोबारा से आप OTP ले सकते हैं। कैप्चा समझ में नहीं आ रहा है तो आप कैप्चे को दोबारा से ले सकते हैं, यानी रिफ्रेश करके। यहाँ पर मोस्टली कैप्चे की या फिर ब्राउजर की प्रॉब्लम रहती है। जैसे मैं यहाँ पर साइन अप पे क्लिक कर देता हूँ, जो आपका ग्रीन बॉक्स है यानी ग्रीन टिक भी हो चुका है, मे भी हो जाना चाहिए अभी सब कुछ प्रोसेस। साइन इन, जैसे ही साइन अप पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देखिए are you sure want to submit the details, इस पर आपको ओके पर क्लिक करना होता है और यहाँ पर देखिए अनसक्सेसफुल रजिस्ट्रेशन आ जाता है। तो इस तरीके से काफ़ी बार एरर भी देखने को मिल जाता है, लेकिन आपको दोबारा से ट्राई करना होगा, यानी आपको फिर से इसी ब्राउजर में आपको लॉगिन करना होगा। कर देता हूं और यहाँ पर आपको ओके कर देना है डिटेल्स में। और ये देखिए यहाँ पर हो चुका है आपका सक्सेसफुली रजिस्ट्रेशन। यहाँ पर मैसेज आ चुका है, congratulation your details have been successfully registered with us, we have sent system generated जो पासवर्ड है आपकी रजिस्ट्रेशन जो रजिस्टर्ड ईमेल आईडी है उसके ऊपर भेज दी गई है। आपको सिस्टम के द्वारा जो पासवर्ड बनाया गया है वो आपको भेज दी गई है। और गाइज आपको जो आगे का प्रोसेस है आपको रीसेट कर लेना है। तो गाइज यहाँ पर आपका जो मेन पेज पर आने के बाद में जैसे आपके पास ईमेल आ जाता है उधर से, और यहाँ पर आप मेन पेज पे पहुँच जाओगे और लॉगिन वाले पेज में आ जाना है। ईमेल को इनपुट करना है जो कि आपको दिखाई दे रहा है। पासवर्ड जो इनपुट करना है आपकी ईमेल पर आया है, जैसे कि इसमें उल्टे सीधे आते हैं @ हैशटैग होता है जिस टाइप से 123 ABC, जो भी उल्टे सीधे इसमें पासवर्ड आते हैं। उसके बाद में कैप्चे को फिलअप करना है और साइन इन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप साइन इन पे क्लिक करते हैं नया पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। उसके बाद में आपको इस पेज को नीचे की ओर स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आपको दिया गया नया पासवर्ड बनाना है, जिससे कि आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड करेंगे, फॉर्म फिलअप करेंगे। आगे फेज 2 का एडमिट कार्ड आएगा। आगे यदि आप क्वालिफाइड करते हैं तो फेज 2 का एडमिट कार्ड आएगा, ज्वाइनिंग लेटर भी यहीं से आएगा। तो ये सब चीज़ें यहीं से मैटर करती है। तो आप अपना पासवर्ड है वो रेडी कर लीजिए, अपर केस, लोअर केस और यहाँ पर नंबर और स्पेशल जो करेक्टर होते हैं उनको यूज आपको करना होगा। तो मैं यहाँ पर अपना पासवर्ड है वो कैंडिडेट्स का रेडी कर लेता हूँ। दोनों जगह आपको जो है सेम पासवर्ड इनपुट करना होगा, यानी आपको कंफर्मेशन करनी होगी, यानी आप सही सब कुछ डाले हैं। मैंने यहाँ पर आप इसे करके वो चेक भी कर सकते हैं, शो भी कर सकते हैं। यहाँ पर जो आई वाला बटन दिखाई दे रहा है आपको, इस पर आप क्लिक करके इसको देख सकते हैं। और मैंने यहाँ पर दोनों जगह सेम डिटेल्स इनपुट की है। उसके बाद में मैं सबमिट पे क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद में देखिए सक्सेसफुल पासवर्ड है वो रीसेट हो चुका है। जो दोबारा से आईडी है वो लॉगिन करनी होगी, जो कि आपने अभी पासवर्ड रीसेट किया है वही होगा। तो यहाँ पर आप अपने अकॉर्डिंग है, अपनी ईमेल है आपके पास जो भी है वो इनपुट कीजिए सही से, गलती किसी भी टाइप की आपको नहीं करनी है। मेरा यही सजेशन आपको बार बार रहेगा। जो पासवर्ड है वो भी आपको सही से इनपुट करना है, यानी कैपिटल है या नहीं है तो वो आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा। उसके बाद में ही आप कंफर्मेशन करेंगे, कोई गलती किसी भी प्रकार की नहीं करनी। यहाँ पर देखिए एक्स है ये, फिर जो आपका कैप्चे में काफ़ी प्रॉब्लम आ जाती है, तो कैप्चे को भी आप सही से है वो इनपुट करेंगे। यदि मैं एक बार ट्राई कर लेता हूँ मैं भी, तो यहाँ पर सब कुछ डिटेल्स हैं वो देखिए सब कुछ सही है और अपना जो पेज है वो लॉगिन हो चुका है। सबसे पहले इस पेज पे आने के बाद में चाहे वो मेल कैंडिडेट्स हो या फिर फीमेल कैंडिडेट्स हो, यहाँ पर आपको इंस्ट्रक्शन पर क्लिक कर देना है।
इंस्ट्रक्शन पेज पर आने के बाद में यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं, हालांकि मैंने पढ़ रखा है पहले से तो मैं इसमें ज़्यादा समय वेस्ट नहीं करूंगा, लेकिन यहाँ पर आपको डिटेल्स दी गई हैं कि इस टाइप से आपको जो भी डिटेल्स हैं वो फॉलो करनी होंगी और आपको फोटो की साइज है, किस टाइप में फोटो चाहिए, सब कुछ जानकारी पहले मैंने वीडियो में दे दी है, तो दोबारा से रिपीटेशन नहीं करूंगा। आपको यहाँ पर राइट क्लिक करने के बाद में कंटिन्यू टू रजिस्ट्रेशन स्टेप्स पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर नंबर 1 जो कि फिल एप्लीकेशन फॉर्म है ये आ जाता है, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपकी पर्सनल इंफॉर्मेशन है, लेकिन इससे पहले जो डिस्क्लेमर है उसको आपको एग्री करना होगा, यानी एक्सेप्ट करना होगा। जैसे आप एक्सेप्ट करते हैं तो इसको क्लोज कर दीजिए, यानी सक्सेसफुली वो हो चुका है। ये जो एक सबसे बड़ा पेज होगा, यहाँ पर आपको अपनी डिटेल्स है वो डालनी है। यहाँ पर देखिए आपका नेम आ चुका है, मेल कैंडिडेट्स हैं सोहन लाल, इनका जो फादर नेम है, मदर नेम है। उसके बाद में 10वीं की मार्कशीट आपको यहाँ पर अपलोड करनी होगी, तो यहाँ पर आप अपलोड करेंगे तो मैं यहाँ पर डायरेक्ट है वो ले लेता हूँ, फाइल मैंने पहले से बना रखी है। और PDF में जो देखिए अलर्ट भी आ चुका है, क्योंकि यहाँ पर प्रॉब्लम है 40 से 60 KB के बीच में ही डॉक्यूमेंट्स की साइज होनी चाहिए। आप देख लीजिए काफी कैंडिडेट्स हैं, मैंने एग्जाम्पल को दिखाने के लिए लिया है। यदि आप PDF बना रहे हैं 10वीं मार्कशीट की या 12वीं की मार्कशीट की, तो उसकी साइज 40 से 60 KB के बीच में ही होनी चाहिए। तो यहाँ पर आने के बाद में आपको यहाँ पर अपनी फाइल है वो चूज कर लेनी है और यहाँ पर फाइल है वो सेलेक्ट हो चुकी है। उसके बाद में क्लोज कर देना है और नीचे फिर से इसको स्क्रॉल कर देना है। उसके बाद में यहाँ पर आपके नंबर आ जाएंगे और यहाँ पर पहले से आ रहा है कि आप कोई जो फिलहाल जॉब कर रहे हैं या नहीं कर रहे, तो इसमें नो कर देना है। अनमेरिड हो जाएगा यहाँ पर और आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो सही से फिलअप कर लेनी है। डेट ऑफ बर्थ में कोई भी किसी भी प्रकार की गलती है वो नहीं होनी चाहिए। मैं यही आपसे सजेशन जो कर सकता हूँ आपको ज़्यादा से ज़्यादा। यहाँ पर जो पर्सनल डिटेल है सक्सेसफुली सेव हो चुके है, उसके बाद में क्लोज कर देना है। Then जो आपका क्वालिफिकेशन डिटेल यहाँ पर आ जाएगा। अब जो 12वीं पास हो वो 12वीं पास में क्लिक करेंगे। 3 इयर्स का डिप्लोमा है वो 3 इयर्स डिप्लोमा में क्लिक करेंगे। 2 इयर्स का वोकेशनल कोर्स है तो उसमें क्लिक करेंगे। अब आर्ट से पास हैं, चाहे साइंस से पास हैं, चाहे किसी भी स्ट्रीम से पास हैं, उसके बाद में यहाँ पर आपके पास नए ऑप्शन है वो आते रहेंगे। तो यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि आप 10वीं जो 12वीं पास है 10+2 वो आप 50% से इंग्लिश में और आपके एग्रीगेट आपके 50% है तो आप यस कीजिए, वरना आप उसमें नो करेंगे। नो करने पर आप फॉर्म फिलअप नहीं कर पाएंगे। जो आपने 12वीं पास की है वो फिजिक्स और मैथ्स से की है या नहीं की तो यस कीजिए, और यहाँ पर यदि नहीं की है तो नो कीजिए। आपका स्ट्रीम कौन सा है, साइंस है, कॉमर्स है, आर्ट है, तो जो भी है आपका वो सिलेक्ट कीजिए। उसके बाद में यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा डिटेल्स जो कि आपको सही से फिलअप करनी है। तो यहाँ पर आप जो अपना फॉर्म किस कैटेगरी में फिलअप करना चाहते हो वो आपसे पूछा जा रहा है। तो डिटेल्स है वो सही होनी चाहिए, गलती किसी भी प्रकार की होनी नहीं चाहिए। मेरा यही आपको कहना है, चाहे मेल कैंडिडेट्स हो। यदि आप Only for only X group में यानी साइंस ग्रुप हो जाएगा, साइंस सब्जेक्ट हो जाएगा, अदर देन हो जाएगा Y group only for only one subject. और यहाँ पर दोनों में अप्लाई करना चाहते हो बोथ यानी एक्स एंड वाई, तो यहाँ पर both science and other than science subject पे आपको क्लिक कर देना है। और हमारा जो बोर्ड है वो आपको यहाँ से सिलेक्ट करना होगा। आपका जो भी बोर्ड है स्टेट का उसको आप सिलेक्ट कीजिए। हमारा है RBSE board जो कि अजमेर का है, यहाँ तो आर पर मिलेगा, तो हम यहाँ पर देख लेते हैं। सबसे पहले जहां पर राजस्थान लिखा हुआ मिलेगा वहां पर आपको क्लिक कर देना। बोर्ड ऑफ सेकेंडरी राजस्थान, ये देखिएगा BSER होता है, तो बोर्ड ऑफ सेकेंडरी जो कि आपको यहाँ पर डिटेल्स हैं वो दी गई है, तो यहाँ पर आप अच्छे से इसको फिल कर पाएंगे। उसके बाद में पूछा गया कि एग्रीगेट परसेंटेज कितने हैं आपकी, तो यहाँ पर एग्रीगेट जो परसेंटेज है वो आपको लिखना है। तो गाइज आपको ये देखिए जो है उसी को लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ओके, तो यहाँ पर आप अपना जो परसेंटेज है वो एग्रीगेट लिखेंगे, तो इसमें आप देख लीजिएगा 10+2 में एग्रीगेट परसेंटेज है वो आपके यहाँ पर आ जाएंगे। उसके बाद में यहाँ से आपसे मांगा गया है आपकी जो PDF file होनी चाहिए 40 से 60 KB के बीच में, तो यहाँ पर 12th की जो मार्कशीट है वो आपको अपलोड करनी होगी, क्योंकि आपको यहाँ पर दिया गया सक्सेसफुली जो फाइल है वो सिलेक्ट हो चुकी है। और यहाँ पर डिटेल्स में यही लिखा हुआ है कि आपको अच्छे से फिलअप करना है, ठीक है। ये देखिए upload original scan photocopy, scan कर कर अपलोड करना है, आप अच्छे से फोटो भेजेंगे। उसके बाद में इंग्लिश में कितने नंबर है, 56 है। उसके बाद में पूछा गया है आपको मैथमेटिक्स में नंबर, तो मैथमेटिक्स में कितने नंबर है वो आपको फिलअप करना होगा। तो यहाँ पर कैंडिडेट्स के मैथमेटिक्स में बहुत ही कम नंबर है, 66 नंबर। तो यहाँ पर जो नंबर है वो सही से फिलअप कर देना है। उसके बाद में पूछा गया do you have जो कंप्यूटर नॉलेज है, तो यस कीजिए वरना नो। यहाँ पर कोई नॉलेज नहीं है, कैंडिडेट्स को नो कर दिया है। उसके बाद में आपसे पूछा गया कोई अदर सब्जेक्ट है, एडिशनल सब्जेक्ट लिया तो नो कर दीजिए। उसके बाद में यदि वहां पर यस करते हैं तो आपको नॉलेज होना चाहिए। और यहाँ पर आपने हायर एजुकेशन क्वालिफिकेशन स्टेटस वो कंप्लीट है या परस्यूइंग है, यानी आप अभी कर रहे हैं, तो वो आपका यहाँ पर पूछा जा रहा है। लेकिन यहाँ पर गाइज आपसे इंजीनियरिंग और आपका नॉन इंजीनियरिंग, तो आपका जो सब्जेक्ट है उसको सिलेक्ट कीजिए। उसके बाद में स्ट्रीम कौन सा है वो आप यहाँ पर साइंस को सिलेक्ट कीजिए। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर दीजिए। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद में क्लोज हो जाता है, लेकिन अभी आप एडिट कर सकते हैं डिटेल्स को, तो कोई भी गलती आपको करनी नहीं है। एनसीसी सर्टिफिकेट है तो यस करेंगे। जैसे यस करते हैं तो ऑप्शन होता है एबीसी सर्टिफिकेट का, यदि नो कर देते हैं तो नो पर क्लिक कर दीजिए यहाँ पर। उसके बाद में यहाँ पर भी आपको नो करना है, यदि आप इसको फॉलो करते हैं तो यस कीजिए वरना नो, क्योंकि हम अपने अकॉर्डिंग फिलअप कर रहे हैं कैंडिडेट्स के, तो आप अपने हिसाब से वहां पर लिखेंगे। तो यहाँ पर देखिए आपको एक आइडेंटिफिकेशन मार्क लिखना है जो भी आपका हो, तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ कैंडिडेट्स के जो है a black mole on hand, तो यहाँ पर हाथ के ऊपर जो कैंडिडेट्स के तिल का निशान है। तो जो यहाँ पर हाइट है वो आपको लिखनी है, ये मिनिमम है 152.5 सेंटीमीटर। तो लगभग जो कैंडिडेट्स की हाइट है आपको जो प्रॉपर पता नहीं है तो आप लिख सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो यहाँ पर हो गया। उसके बाद में चेस्ट साइज है वो आपको पता होना चाहिए, तो 78 है वो कैंडिडेट्स की चेस्ट साइज है। उसके बाद में कमर की बात की जाती है तो लगभग 32 से आप जो पहनते हैं पैंट, तो उसके अंदर आप अकॉर्डिंग उसके फिलअप कर सकते हैं, क्योंकि ये सेंटीमीटर में जो आपसे मांगा गया है, तो ये डिटेल्स सही होनी चाहिए। उसके बाद में आपसे एडिशनल जो स्किल है वो फेज 2 तक क्लियर होनी चाहिए, आपके पास इनके डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए। ड्राइविंग आती है तो यस, वरना नो कीजिए। और उसके बाद में क्वालिफिकेशन कैटरिंग, आपको कैटरिंग का काम आता है या नहीं आता है इन जो इसके अकॉर्डिंग तो आपसे ये पूछा जा रहा है, नो कीजिए उसके अंदर। यदि यस करते हैं तो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी IT जो डिपार्टमेंट होता है, तो यदि इसमें आप काम करना आता है, अकाउंटिंग का काम करना आता है, तो आप अपने अकॉर्डिंग है वो इसमें फिलअप करेंगे। देखो यही है, क्योंकि अग्निवीर भर्ती के अंदर उसी तरीके से आपको काम में लिया जाएगा। यदि आपके पास स्पोर्ट्स का कोई अचीवमेंट है तो हम नो कर देते हैं, सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देते हैं। तो यहाँ पर अलर्ट आ जाता है, थोड़ा सा समय ज़्यादा लगने पर अलर्ट आ जाता है, वैसे सेशन एक्सपायर हो जाता है। नो सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर दीजिएगा। यहाँ पर सक्सेसफुली जो है सब कुछ डिटेल्स सेव हो चुकी है। उसके बाद में आपको जो कम्युनिकेशन डिटेल्स में आ जाना है, यहाँ पर आपसे पूछा गया है तो आप अपने अकॉर्डिंग जो भी डिटेल्स है वो फिलअप करेंगे। तो यहाँ पर जो हमने डिटेल्स हैं वो फिलअप है कर दी हैं। उसके बाद में गाइज अपना डिस्ट्रिक्ट है वो सिलेक्ट कर लेना है, सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे सक्सेस हो चुका है, क्लोज कर दीजिएगा। इसके बाद में ये जो लास्ट स्टेप है, सबसे बड़ा स्टेप है वो सेकंड वाला ही होता है, यानी जो अभी आप देख पा रहे हैं। अभी आपको नंबर 1 में अपना जो फोटो है वो अपलोड करना है। तो फोटो अच्छे तरीके से ध्यान से ही आप अपलोड करेंगे, मे भी कोई गलती है वो नहीं होनी चाहिए। हालांकि मैंने सब चीज़ें वो देख रखी है और यहाँ पर आपको दिखाई देगा, देखिए इस तरीके से डिटेल्स आ चुकी है। अपने क्रॉप करके रखिएगा, साइज में बनाकर रखिएगा। यहाँ से जो जितनी साइज में मांगी जाती है फाइल उतनी साइज में ही रखिएगा। यानी आपको दे रखा है 10 KB से लेकर 50 KB के बीच में तीनों। ये जो डेट ऑफ बर्थ वगैरह आप देख पा रहे हैं, इस तरीके से कैंडिडेट्स ने फोटो लगवाया है। आप स्लेट से लगवाएं बेस्ट रहेगा, मे भी कोई दिक्कत तो नहीं है इस टाइप से भी, लेकिन यहाँ पर आप कैंडिडेट्स का सिग्नेचर अपलोड करेंगे। तो यहाँ पर कैंडिडेट्स का सिग्नेचर मैं सेलेक्ट कर देता हूँ यहाँ से, और यहाँ से ओपन फाइल को कर देते हैं। और यहाँ पर यह भी सक्सेसफुली अपलोड हो चुकी है फाइल। उसके बाद में फिर से नीचे स्क्रॉल कीजिए एक बार फिर से, और यहाँ पर थंब इंप्रेशन अपन को अपलोड करना है। तो यहाँ पर जो मैंने कैंडिडेट्स का थंब इंप्रेशन फाइल बना रखा है पहले से, और ये यहाँ पर सक्सेसफुली हो चुका है अपना अपलोड। और फाइल अपलोड होने के बाद में नीचे स्क्रॉल कीजिए, देख लीजिए एक बार की कंफर्मेशन चीज़ें हैं यहाँ पर। इसमें जो इंप्रेशन है लेफ्ट थंब का वो ही है, और सिग्नेचर में सिग्नेचर है, फोटो में फोटो है। ऐसा मत करना कि फोटो साइन उल्टे सीधे अपलोड कर दिए हों, यानी एक दूसरे के अंदर। यहाँ पर क्लियर करना है। उसके बाद में जो भी प्लेस है यहाँ पर आप डालना चाहे वो डाल सकते हैं, यानी कहाँ से आप फॉर्म फिलअप करें, सिटी का फिलअप कर सकते हैं डिटेल्स। उसके बाद में सेव एंड कंटिन्यू पे आप क्लिक कर दीजिएगा। यहाँ पर जैसे ही सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं तो ये जो डिटेल्स हैं सब की सब डिटेल्स हैं ये ऑटोमेटिकली कंप्लीट हो चुकी है, यानी अपना जो फर्स्ट वाला पॉइंट है वो 100% कंप्लीट है, वो हो चुका है। अब आपको नीचे आना है और यहाँ पर सेलेक्ट सिटी, यानी आपका एग्जामिनेशन सिटी फेज 1 के लिए और फेज 2 के लिए आपको सिटी है वो सेलेक्ट करना है, फेज सेकंड और फेज 1 के लिए। तो यहाँ पर जो मैं कैंडिडेट्स के लिए सेलेक्ट कर देता हूँ यहाँ से।
तो आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। जयपुर मैंने सेलेक्ट कर दिया है। उसके बाद में गाइज यहाँ पर मैं सेलेक्ट करने वाला हूँ, यदि राजस्थान में दूसरा सेंटर है तो वो है जोधपुर है। अपन को जो है 5 जो सिटी है वो चूज करना है। तो यहाँ पर जो आप इसको क्रम भी आगे पीछे कर सकते हैं अप डाउन से, लेकिन मैं यहाँ पर सेव सिटी का जो क्रम है वो 5 सिटी आपको सेलेक्ट करना है फेज 1 एग्जामिनेशन के लिए। मे भी आपको पहला ही सिटी मिल जाता है और वैसे कोई दिक्कत आती नहीं है, और उसके बाद में मे भी कोई प्रॉब्लम होती नहीं है, बट दूसरा सिटी भी पहला और दूसरा सिटी आपके नियर बाई आप फिलअप करें। अब ASC पे आता है कि सबसे ज़्यादा सिलेक्शन कहाँ से होता है, किस सिटी को फिलअप करना चाहिए, लेकिन यहाँ पर जो हमारे राजस्थान में है तो राजस्थान का क्रम रहेगा, उसके बाद में अम्बाला का, उसके बाद में कानपुर का, उसके बाद में बेंगलुरु का। तो यहाँ पर 7 जो एयरमैन सिलेक्शन सेंटर है वो 7 के 7 आपको फिलअप करने पड़ेंगे, क्योंकि वो कंपलसरी है इस बार। तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है, लेकिन आप अपने हिसाब से इन क्रम को आप डाल सकते हैं, तो में भी कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए किसी भी कैंडिडेट्स को। ऐसा कुछ भी नहीं है कि यहाँ ज़्यादा सिलेक्शन होगा, आप अपना परफॉर्मेंस अच्छा करोगे तो सिलेक्शन होगा। यहाँ पर सेव जो ASC है वो मैं क्लिक कर देता हूँ इस पर, और ये ऑटोमेटिकली होम पेज पे आपको चले जाना है। यानी ये चीज़ें आने के ये चीज़ें कंप्लीट हो जाती है। उसके बाद में आपको इसको स्क्रॉल करना है और ये होम वाला बटन है, इस पर आपको क्लिक कर देना। यहाँ पर सेलेक्ट सिटी यानी सेकंड जो कॉलम है 100% कंप्लीट हो चुका है। मेक पेमेंट आपको करना है। तो यहाँ पर देखिए सम एरर आ गया लॉगिन वगैरह के अंदर, तो इसको आप क्लोज कर दीजिएगा। थोड़ा सा टाइम जैसे ही लग जाता है इसको तो इसमें एरर आ जाता है पेमेंट पे, तो ये ऑप्शन अपन के पास ओपन होगा। यहाँ पर अभी जो डिटेल्स हैं वो चेक कर सकते हैं। यहाँ पर फोटो आ चुकी है, सिग्नेचर आ चुके हैं, थंब इंप्रेशन आ चुका है। तो यहाँ पर जो ड्राफ्ट आई है यानी जो एक तरीके से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं, लेकिन पेमेंट करना है तो यहाँ पर क्लिक कीजिएगा, उसके बाद में कंटिन्यू टू पेमेंट पे क्लिक कर दीजिएगा। लेकिन डिटेल्स एक बार देख लीजिए, पेमेंट करने के बाद में कोई एडिटिंग नहीं होगी, तो सोच समझकर अपना डिसीजन लीजिए। कंटिन्यू पेमेंट पे आप क्लिक करते हैं, उसके बाद में यहाँ पर आपको आना है और यहाँ पर जो गेटवे है यानी पेमेंट गेटवे 1 और 2 है, तो मैं 2 को सिलेक्ट कर देता हूँ। और यहाँ पर जो डिटेल्स होंगी कार्ड से पेमेंट कर सकते हैं, जो चाहे उस चीज़ से आप पेमेंट कर सकते हैं, इसके अंदर कोई दिक्कत नहीं आती है। बट आपको वैसे थोड़ी बहुत दिक्कतें तो आती रहती है, यूपीआई में सबसे ज़्यादा दिक्कत देखने को मिलती है। तो यहाँ पर पेमेंट मेथड को सिलेक्ट करने के बाद में पे पर आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको बैक नहीं करना है किसी भी टाइप से, ना ही रिफ्रेश करना है। तो यहाँ पर जो है ना थोड़ा सा प्रॉब्लम रहता है, काफ़ी कैंडिडेट्स की प्रॉब्लम आती है। क्रेडिट कार्ड पे क्लिक है, अभी आपको डेबिट कार्ड पे क्लिक करना है। यदि आपके पास क्रेडिट कार्ड है तो आप उससे भी कर सकते हैं, लेकिन उससे एक्स्ट्रा में भी चार्ज लगता है। तो अपना कार्ड नंबर है वो इनपुट कीजिए यहाँ पर अच्छे से, और उसके बाद में डिटेल्स हैं वो फिलअप कर दीजिए अच्छे से अच्छे से, कोई दिक्कत है वो प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। और तो गाइज डिटेल्स हमने यहाँ पर इनपुट कर दी है। 250 रुपये आपका पेमेंट होने वाला है और जैसे ही आप मेक पेमेंट पे क्लिक करते हैं तो आपके जो OTP है आपके रजिस्टर्ड नंबर पर भेज दी जाएंगी और ये नंबर पर भेज दी गई है। तो आप टेंशन ना लें किसी भी टाइप का, OTP आपके मोबाइल नंबर पर भेज दी गई है और उसको यदि नहीं जाती है तो रीसेंड भी आप कर सकते हैं, ऑप्शन आपके सामने रहेगा। और जैसे OTP आती है तो मेक पेमेंट पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही हमारे पास OTP आती है हम फिलअप कर देते हैं, मेक पेमेंट पे क्लिक कर देना है। तो पेमेंट है प्रोसेस में हो रहा है और ये कई बार लोडिंग हो जाता है, यानी अभी आपका पेमेंट हो चुका है, टेंशन ना लें, आप इसको थोड़ा सा समय दीजिएगा 2 से 3 सेकंड का, और कोई दिक्कत आपको वहां पर नहीं आएगी। वही पेज अपने पास ओपन हो चुका है और इसके बाद में आप इसको नीचे स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पर आप देखिए पेमेंट भी 100% अपना कंप्लीट हो चुका है। प्रीव्यू है, प्रिंट कर सकते हैं, यानी अब तक लगभग जो आपके फॉर्म भरे गए हैं यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर देख सकते हैं आप, जो कि आपको डिटेल्स दी गई है जो है कर सकते हैं। तो यहाँ से आप प्रिंट निकाल पाएंगे। मैं भी उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो जरूर पसंद आए। यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और कोई भी गलती मत कीजिए। किसी भी प्रकार की फॉर्म में कोई गलती होती है या कोई एरर आ रहा है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, लेकिन बेस्ट तरीका रहेगा कि आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, और टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा। यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। क्लासें जल्द ही आपकी स्टार्ट होने वाली है, प्रैक्टिस सेशन आएंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आएंगे, तो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट जो चीज़ें मिलेंगी वो आपको सिलेक्शन जो आपके सिलेक्शन को बेहतर बना देगी। तो गाइज उम्मीद करता हूं और इस वीडियो को आप जरूर लाइक एंड शेयर करेंगे। जय हिंद, वंदे मातरम। चाहे मेल कैंडिडेट्स हो या फिर फीमेल कैंडिडेट्स हो, फीमेल कैंडिडेट्स का फर्स्ट टाइम में यहाँ पर जो अपॉर्चुनिटीज़ मिल रही हैं उनको, तो आप टेंशन बिल्कुल भी ना लें और आप भी अपना फॉर्म फिलअप करें घर बैठे या अपना साइबर कैफे से भी फिलअप करवा सकते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम। आपका दिन शुभ हो। मिलेंगे एक और नए अपडेट के साथ।